जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में उदय होने जा रहे हैं। तो ऐसे में गुरु का मेष राशि में उदय होना धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव डालेगा और आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन को किस तरह से प्रभावित करेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में उदय होने जा रहे हैं। 27 अप्रैल 2023 को दो बजकर सत्ताईस मिनट पर उदय हो जाएंगे। बृहस्पति देव को आमतौर पर एक लाभकारी ग्रह के तौर पर देखा जाता है। यह प्रवृत्ति से पुरुष हैं। तो ऐसे में गुरु का मेष राशि में उदय होना आपके जीवन में अहम बदलाव लेकर आएगा। और धनु राशि के स्वामी भी देवगुरु बृहस्पति हैं। इनकी उच्च राशि कर्क है, जिस पर चंद्रमा का शासन है। और जब गुरु अपनी उच्च राशि में मौजूद होते हैं तो इनका प्रभाव जातकों पर खुशी, शांत दिमाग और खुशियां देने का काम करता है। और बृहस्पति जब अपनी नीच राशि मकर में मौजूद हों तो जातकों के इसके ठीक उल्टे परिणाम प्राप्त होते हैं, जैसे पैसे की तंगी होना, भाग्य का साथ ना होना, ऐसी परेशानियां जातक को दिखाई पड़ती हैं। बृहस्पति देव को देवताओं का गुरु माना जाता है, इसलिए इन्हें एक शुभ ग्रह के तौर पर देखा जाता है। मान्यताओं के अनुसार बृहस्पति महाराज के आशीर्वाद के बिना जातक जीवन में वर्चस्व और शुभ चीजों को हासिल करने में नाकाम रहते हैं। और वर्तमान में राहु और बृहस्पति की युति से गुरु चंडाल योग का निर्माण हो रहा है और यह अशुभ माना जाता है। वहीं दूसरी ओर केतु और बृहस्पति की युति से कोटेश्वर योग बनता है। यह भाग्य और प्रचुरता को दर्शाता है। ज्योतिष शास्त्र में बृहस्पति देव को प्रसन्न करने के लिए कई सारे उपाय भी किए जाते हैं। बृहस्पति के दिन भगवान रुद्र के लिए हवन और यज्ञ भी कर सकते हैं। और धनु राशि की कुंडली के पहले और चौथे भाव पर बृहस्पति का शासन है और यहां पांचवें भाव में देवगुरु बृहस्पति उदय हो रहे हैं, जो कि आपके आध्यात्म, संतान और वृद्धि का प्रतिनिधित्व करता है। पहले भाव के स्वामी के तौर पर बृहस्पति का पांचवें भाव में होना आपके लिए फलदायी साबित होगा।
इस वक्त आप खुद को बेहतर बनाने में सक्षम होंगे। आपको घर के बच्चों का, घर के सदस्यों का भरपूर समर्थन प्राप्त होगा। घर में किसी मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन भी संभव है, जिससे घर में लोगों का आवागमन होगा, घर का माहौल सकारात्मक होगा। जातकों को कैरियर में फायदे होने के आसार दिखाई देंगे, नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे और कार्यस्थल पर भाग्य का भरपूर सहयोग मिलेगा। करियर की बात करें तो यह समय आपके लिए काफी अनुकूल होगा। नौकरी से आप संतुष्ट होंगे और साथ ही आपका प्रमोशन होने के भी योग बनेंगे। कुछ जातकों को रोजगार के नए अवसर भी प्राप्त होंगे, यानी यह समय बेरोजगार लोगों को चमत्कार साबित होगा। आपके द्वारा की गई मेहनत, किए गए प्रयास रंग लाएंगे, जो आपको सफलता के मार्ग पर लेकर जाएंगे। साथ ही बिजनेस करने वाले लोगों के लिए भी बृहस्पति का मेष राशि में उदय होना शुभ साबित होगा। आपको अपनी मेहनत और कौशल के दम पर व्यवसाय को आगे बढ़ाने में आप सक्षम होंगे। इसके अलावा आप बड़ी आसानी से अपने प्रतिद्वंदियों को टक्कर देने में और उनसे आगे निकलने में सफलता प्राप्त करेंगे। इस अवधि में आप बिजनेस में कोई नया अवसर भी प्राप्त करेंगे। इस दौरान अच्छे लाभ की प्राप्ति आपको होगी। साथ ही बृहस्पति का मेष राशि में उदय भाग्यशाली रहने के आसार होंगे। भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा। आप इस दौरान धन सेविंग करने में भी सक्षम होंगे। आर्थिक मामलों में आपके अंदर ज्यादा लचीलापन होगा, जिसके परिणाम स्वरूप आप अपने किए हुए निवेश से अच्छा धन लाभ अर्जित करने में भी सफल होंगे। बात करें प्रेम संबंध के बारे में तो आपके जो रिश्ते हैं वो चरम सुख का अनुभव करेंगे। आप एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे, आपके रिश्ते मजबूत होंगे। साथ ही इस दौरान आपका स्वास्थ्य भी ठीक होगा। और पांचवें भाव में स्थित गुरु आपकी कुंडली के नौवें, ग्यारहवें और पहले भाव पर दृष्टि डालेंगे और गुरु जिन भावों पर दृष्टि डालते हैं वहां अमृत के समान फल देते हैं। तो यहां गुरु की दृष्टि नौवें भाव पर है, जिससे भाग्य का भी पूरा पूरा साथ मिलेगा। साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में भी अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। धार्मिक कार्यों में आपकी सहभागिता होगी, यानी धर्म कर्म के कार्यों से आप जुड़े होंगे। ग्यारहवें भाव पर दृष्टि, यानी लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। मित्रों का भी पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। पहले भाव पर भी गुरु की दृष्टि होगी, जिससे आपका जो व्यक्तित्व है वो प्रभावशाली होगा। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, समाज में एक अच्छी पहचान बनेगी, लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। तो गुरु की यह स्थिति आपके लिए काफी अच्छी साबित होगी। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।